हाय स्टूडेंट, आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि स्कॉलरशिप फॉर्म के रिलेटेड जो गुड न्यूज़ आई है वो आपको मैं बताना चाहता हूँ। तो काफ़ी स्टूडेंट परेशान थे पिछले कई दिनों से कि डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल नहीं हैं उनके पास और कुछ फॉर्म भरने में भी दिक्कत आ रही है। तो स्कॉलरशिप फॉर्म का लास्ट डेट गवर्नमेंट ने एक्सटेंड कर दिया है, तो वो डेट है 31 मार्च 2021। तो आप कोशिश करें कि आपके सारे डॉक्यूमेंट तैयार हो ताकि आप फॉर्म भर सकें और सभी एलिजिबल डॉक्यूमेंट्स रखें और सभी डॉक्यूमेंट को अच्छे से पढ़ कर अपलोड करें। जैसे मैंने अपने वीडियोस में बताया हूँ, उसको वीडियो को देख देख कर आप हर एक स्टेप को कर सकते हैं प्रोसेस। तो लास्ट डेट बढ़ चुकी है अगेन, आप लोग को एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ की खबर आई है। दो महीना आपके लिए एक्सटेंड हुआ है, इसका भरपूर फ़ायदा उठाए। जो डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं है उसको बनाएं, जिनके पास रिजल्ट अभी तक नहीं आया है तो रिजल्ट तब तक आ जाएगा और उस ओरिजिनल रिजल्ट के फ़ोटोज़ को अपलोड करें। और आपके लिए जो स्टूडेंट पुराने स्टूडेंट हैं जो जो इस साल स्कॉलरशिप फॉर्म भर रहे हैं तो उनको रिन्यूअल स्टूडेंट कहा जाता है। उसके लिए पूरा वीडियो अवेलेबल है, वो वीडियो में देखें। कोई डाउट आ रहा है तो उसी वीडियो के कमेंट में आप कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं। कुछ स्टूडेंट तो यूज़र नेम पासवर्ड भूल गए हैं, उनको अब कैसे यूज़र नेम पासवर्ड निकालना है। अगर आपने 2018-19 में स्कॉलरशिप फॉर्म भरा है या उसके बाद भरा है तो आप यूज़र नेम पासवर्ड निकाल सकते हैं। अगर आप 2018-19 के पहले के स्टूडेंट हैं तो फ्रेश फॉर्म भरना होगा आपको, ठीक है। जो स्टूडेंट को दो साल से ड्रॉप लगा है, है ना, तो या डिग्री में गए हैं अभी और डिप्लोमा में 2017 से पहले पास आउट हो चुके थे तो उनके लिए फ्रेश फॉर्म भरना होगा। तो ओल्ड स्टूडेंट जो है या जो पिछले साल स्कॉलरशिप फॉर्म भरे हैं, यूज़र नेम पासवर्ड भूल चुके हैं, तो इस तरह ये वीडियो देखें और आप यूज़र नेम पासवर्ड आपका रिट्राइव कर सकते हैं, ठीक है। और जो स्टूडेंट इस साल पहली बार फॉर्म भर रहे हैं स्कॉलरशिप फॉर्म, आधार कार्ड को आपके मोबाइल नंबर बैंक के साथ फिर इस पर्टिकुलर फॉर्म के साथ भी लिंक करके फॉर्म भर रहे हैं, तो आप इधर पे दो पार्ट है इस वीडियो के। पहले पार्ट में मैंने बताया हूँ कि प्रोफाइल्स को कैसे भरा जाता है, पूरा फॉर्म छः स्टेजेस में कैसे भरते हैं, और सेकेंड पार्ट में मैंने बताया हूँ कि कौन सी एलिजिबल स्कीम के लिए आप स्कॉलरशिप को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो दोनों वीडियो ज़रूर देखें जो फर्स्ट टाइम फॉर्म भर रहे हैं, क्योंकि फर्स्ट टाइम फॉर्म भरने के टाइम पे बहुत लंबा बड़ा प्रोसेस होता है, ठीक है। तो सही फॉर्म भरने की कोशिश करें, वीडियो देखें, वीडियो देख देख के भरें। अगर आप कोई भी स्कीम के लिए अप्लाई करते हो तो ये मेरा कॉमन स्टैंडर्ड वीडियो मैंने बनाया हूँ जो हर स्कीम के लिए एप्लीकेबल है, ठीक है। हर अगर आप बी कॉम वाले हो, बी एस सी वाले हो, इंजीनियरिंग है, आर्किटेक्चर है, फार्मेसी है, मेडिकल है, बस आपको अपना थोड़ा सा दिमाग भी लगाना पड़ेगा कुछ थोड़ा बहुत थोड़ा थोड़ा मोटा चेंजेस करने के लिए, ओके। तो कोई क्वेश्चन है तो यूट्यूब पे उस पर्टिकुलर वीडियो पे आप मेरे को कमेंट में ज़रूर पूछें। और मैंने सेल्फ डिक्लेरेशन का लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला है, ठीक है। कैप सर्टिफिकेट का एक फॉर्मेट डाला है। इस साल कैप सर्टिफिकेट थोड़ा चेंज हुआ है क्योंकि ए आर सी सेंटर नहीं था, तो आपके अगर कैप सर्टिफिकेट में मेंशन है कि आप एडमिट हुए हो, कॉलेज का नाम मेंशन है और आपका ब्रांच या जो भी है वो पर्टिकुलर मेंशन है, तो you can upload that particular certificate, ठीक है। और अगर आपको कोई और भी सवाल आ रहे हैं कमेंट में ज़रूर पूछें, क्योंकि हो सकता है मैं आपके सवालों के जवाब उस दिन दे दूं रात तक, तो नहीं हुआ तो एक दो दिन बाद भी दे दूंगा, ठीक है। तो क्वेश्चन ज़रूर पूछें और बने रहिए। और इसके अलावा मेरे चैनल में आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं कि बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं। डिप्लोमा के अगर आप स्टूडेंट हैं तो मैथ्स वन जो सेमेस्टर वन का मैथमेटिक्स है उसका पूरा वीडियो सीरीज़ अवेलेबल है, ठीक है। मैथ्स के हर प्रॉब्लम सॉल्व किया हुआ है मैथमेटिक्स के। देन डेटा स्ट्रक्चर के वीडियोस है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के वीडियोस हैं, ठीक है। सी प्रोग्रामिंग का फंक्शन चैप्टर प्रैक्टिकली मैंने करके बताया है ऑन टर्बो सी, आप वो भी देख सकते हैं। और भी कुछ आपके टेक्निकल टेक्स्ट से भी रिलेटेड वीडियोस भी अवेलेबल हैं, ठीक है। Once again last date scholarship की एक्सटेंड हो चुकी है इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस। और अगर आप मुझे पर्सनली कांटेक्ट करना चाहते हैं तो कमेंट में मिलते हैं। Thank you.